नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं THE Khabardar News. आज हमारे साथ मध्यप्रदेश महिला कांग्रेस कमेटी की कार्यकारी अध्यक्ष कविता पाण्डेय जी हमारे साथ हैं और महिलाओं से जुड़े हुए मुद्दों को लेकर के, इन दिनों चल रहे घटनाक्रमों को लेकर के हम इनसे चर्चा करेंगे। सबसे पहले स्वागत करते हैं हमारे चैनल पर। नमस्कार।
नमस्कार।
तो आपसे हम ये जानना चाहते हैं कि वर्तमान समय में महिलाओं के खिलाफ जो अपराध हो रहे हैं और कहीं ना कहीं कानूनी लचीलापन सही तरीके से न्याय दिलाने में एक भूमिका का निर्वहन नहीं कर पा रहा है, तो इस बारे में आप क्या सोचती हैं?
निश्चित रूप से अचानक ही अपराध भीषण और भयानक तरीके से बढ़े हैं। एक दरिंदगी की हदें पार हुई हैं। दरिंदे ऐसा लगता है कि छुट्टा हो गए हैं और चारों तरफ गुंडा राज कायम है। एक घटना होती है, इतना हैदराबाद की घटना में डॉक्टर priyanka reddy वाला आपने देखा मामला कि एक पढ़ी लिखी होनहार युवा डॉक्टर अपना अपना काम करके अपने घर जा रही है, चार ऐसे दरिंदे होते हैं और उसको रेप करने के बाद उसको मार डालते हैं। आज हैवानियत, पाशविकता की हदें पार कर रखी हैं युवाओं ने। ऐसे क्या कारण हुए हैं कि हमारे देश में जो आम जनता 130 करोड़ की हमारी आबादी है और ख़ासतौर पे महिलाओं का कानून के ऊपर से भरोसा उठ गया है। आपने देखा कि लोग सोलहवीं शताब्दी की तरफ जाने की सोचने लगे। जब हैदराबाद की घटना हुई तो हमारे देश में कोई फूल बरसा रहा था, कोई खुशियाँ बना रहा था, कोई मिठाई बांट रहा था, दे रहा था। हम एक ऐसे देश के नागरिक हैं जहाँ राम सीता की पूजा होती है, कृष्ण, और हम बहुत धार्मिक हैं। हम एक चींटी जल्दी से मारना नहीं चाहते, लेकिन आज यदि हम किसी का खरेआम सरेआम एनकाउंटर होता तो हम खुशियाँ मनाते हैं। इसका कारण है कि आज लड़कियों के ऊपर जिस तरीके की घटनाएं हो रही हैं, आप जानते हैं कि हमारा देश नारी की पूजा करता रहा है। इस देश में कहा जाता था यत्र नारिस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। जहाँ नारी की पूजा होती है, ऐसे क्या कारण है कि चार पांच लड़के आते हैं, एक लड़की को घसीटते हैं और उसके साथ रेप करते हैं और वो आग लगा देते हैं। उनको ये नहीं लगता कि ये वही औरत है जिससे मैं पैदा हुआ, ये मेरे घर में मेरी बैठी हुई बहन है। इसका मूल कारण यदि हम देखें तो आप पाएंगे पोर्न साइट्स, तमाम ब्लू फिल्म्स, आपके पास गूगल हाथ में है, आप खोलिए और आप गंदा से गंदा मटेरियल छोटे-छोटे बच्चों को हम उपलब्ध करा रहे हैं। आज उनकी मानसिक स्थिति, जो पढ़े भी नहीं हैं, अशिक्षित हैं, गरीब हैं, वो लोग उनके हाथ में गूगल और जियो के मोबाइल हैं और वो इसका इस्तेमाल करते हैं और लड़कियों के साथ घिनौना और पाशविक बात कृत्य कर रहे हैं। मैं इसकी निंदा करती हूँ। आपने पहले हैदराबाद की घटना देखी, उसके अगले दिन उन्नाव में देखी, और आप इसमें एक समानता पाते होंगे आप लोग। उन्नाव की घटना, कुलदीप सेंगर, उनका बीजेपी का एमएलए, उसको को, कोई उसके खिलाफ दंड नहीं हुआ, उसको जेल नहीं हुई, उसको फांसी नहीं हुई, उसको इनकाउंटर नहीं हुआ। आज वो बड़े मजे से विधायक बना बैठा हुआ है। तो ऐसी घटनाओं से जो रेपिस्ट और बलात्कारी मनोविकृति के प्रवृत्ति के लोग होते हैं, उनका मनोबल बढ़ता है और उनकी कोशिश होती है कि चलो जब कुलदीप सेंगर छूट गया, चिन्मयानंद केंद्रीय मंत्री छूट गया, तो चलो हम भी करके छूट जाएंगे। निर्भया के सात साल हो गए, उस लड़की को उसकी मदर सिर पीट के मर गई, पूरा देश खड़ा था और आज तक कुछ नहीं हुआ, क्योंकि एक उसमें से जो एक अपराधी विनय था उसकी मर्सी अपील राष्ट्रपति के पास पेंडिंग है। राष्ट्रपति पद की मैं गरिमा का मान करती हूँ, संवैधानिक पद है, लेकिन क्या राष्ट्रपति साहब को इतनी फुर्सत नहीं थी कि उसकी जो मर्सी अपील पेंडिंग पड़ी थी उसको ख़त्म करते, या तो नहीं करना था तो उसको आप हटाते ताकि उनको फांसी होती। सात साल से वो मुर्गा बिरयानी उड़ा रहे हैं जेल में, उनकी दामाद की तरह अवभगत हो रही है। जो जिस देश में रेपिस्ट का इतना सम्मान होगा तो लोग क्यों डरेंगे? आप सीखिए चीन से, उत्तर कोरिया से सीखिए, संयुक्त अरब अमीरात से सीखिए कि वहाँ आज घटना होती है चौबीस घंटे के अंदर और नहीं तो आठ दिन के अंदर हिसाब किताब होता है। सठम साठे समाचरित चाणक्य ने कहा था। यदि आज इस देश का नागरिक सड़क पर उतरा हुआ है कि हमारी बालिकाओं के साथ यदि गलत होगा तो हम ताकत के साथ उतरेंगे और छोड़ेंगे नहीं। और आज ये जान लीजिए, इनकाउंटर पहली घटना, और उसमें आप देखिए कि हमारे देश की नारी जो इतनी सद्भावना वाली होती है कि वह चींटी नहीं मारती, लेकिन जब उनका कत्ल इनकाउंटर होता है, चाहे कैसे भी हुआ, प्रसन्नता व्यक्त करती है। महिलाओं के उद्गार सुनिए, वो कहती हैं कि थाने में इनको जला देना था, इनको पत्थरों से मारना है। तो हम क्या आदिम काल की तरफ वापस लौट रहे हैं? हमको ये भी सोचना पड़ेगा। हमारे देश में एक लोकतंत्र है, उस हमारे सिस्टम का ढांचा चरमराएगा, लेकिन इन पार्श्विक लोगों के साथ क्या बर्ताव होना चाहिए, यह निश्चित रूप से हमारा जो न्याय प्रणाली उसको सोचना पड़ेगा कि यदि सामने सामना रेपिस्ट दिखता है कि वो अभी रेप करके जा रहा है और आधा घंटा, एक घंटा में, आठ घंटा में, और उसकी तमाम जो परिस्थितिजन्य साक्ष्य हैं जो तुरंत के तुरंत मिल जाते हैं, तो ऐसे लोगों में तो दो दिन तीन दिन के अंदर इनकी कहानी खत्म होनी ही चाहिए। जब तक कानून के प्रति भय व्याप्त नहीं मानेगा तो विश्वास रखिए कि हर दिन एक नया रेप होगा। आज कुछ वर्षों में एक सौ अट्ठाईस प्रतिशत की बढ़ोतरी रेप में हुई है। क्या कारण है कि हमारे देश के लोग डरने को तैयार नहीं है? आपको जानकर अचरज होगा, हैदराबाद की बेटी के लिए, डॉक्टर प्रियंका के लिए जब पूरा देश खड़ा था तो अस्सी लाख लोग हैशटैग priyanka reddy उसका वीडियो, पोर्न वीडियो ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। यह देश किसका देश है? ये राम का देश है, सीता का देश है, कृष्ण का देश है। तो ऐसे लोग हमारे देश में भरे पड़े हैं। तो इन जो मनोविकृत व्यक्तियों का बचपन में यदि स्कूल में समझ में आए कि यह व्यक्ति मनोचित्त इसका शांत नहीं है और यह वल्गरिटी, अश्लीलता या पोर्न की तरफ बढ़ रहा है, तो इसका या तो मानसिक जो इसकी कुंठा है, इसको अवसाद को इसको दूर करने की कोशिश करा जाए, उसका नैतिक जो चरित्र है उसका हम परिमार्जन करें, उसका मानसिक शुद्धिकरण करें, या जो भी सरकार से बंद करे वो करे, नहीं इस देश पूरे दुनिया में हमारा जो विश्व गुरु बनने का सपना है वो कचूमर हो जाएगा, चकनाचूर हो जाएगा। हम सिर्फ एक भारत रेपिस्ट राष्ट्र के नाम से जाना जाएगा। आज हमारे देश की बड़ी बदनामी हो रही पूरे विश्व स्तर पर।
और इसके साथ अगर राजनीति में महिलाओं की हिस्सेदारी की बात करें तो कई महिलाएँ सांसद के रूप में हमारे सदन पर हैं, उसके बावजूद भी कई वर्षों से ये सवाल उठता रहा है न्यूनतम आरक्षण के लिए, महिला आरक्षण बिल के लिए, लेकिन किसी भी सरकार के द्वारा, सरकारें चाहे इनकी रही हों या उनकी रही हों, सही तरह से कदम नहीं उठाए गए। तो क्या राजनीतिक गलियारों में सिर्फ चर्चाओं का जोर फैलाना और वास्तविक स्थिति में उसके बारे में कोई कार्य नहीं करना, इन सारी चीज़ों का भी ये कारण है?
मैं आपके आरोप को पूरी तरह खारिज करती हूँ, यहाँ वहाँ नहीं चलेगा। भारतीय जनता पार्टी महिलाओं का आरक्षण नहीं देती और उनके हितों का संवर्धन नहीं करती। रही बात कांग्रेस की, तो कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया जी हैं, भारत की आ, महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी महिला थी, प्रतिभा पाटिल हमारी राष्ट्रपति थी, मीरा जब हमारी कांग्रेस की सरकार आई तो अध्यक्ष हमारी मीरा कुमार जी रही। आज भी सोनिया गांधी जी वर्तमान में हैं। हम रीवा जिले के परिदृश्य में बात करें तो आठ सीटें होती हैं, उसमें से तीन हमने महिलाओं को दी, भारतीय जनता पार्टी में एक भी नहीं दी। अभी भारतीय जनता पार्टी के रीवा जिले में निगमों का, मंडलों का चुनाव हुआ है, तो इनके शायद बीस या पच्चीस मंडल होते हैं, उसमें से एक भी महिला का इन्होंने चयन नहीं किया। तो हम मैं इस आरोप को पूरी तरह खारिज करती हूँ। भारतीय जनता पार्टी महिलाओं का शोषण करती है और कांग्रेस पार्टी महिलाओं को आगे बढ़ाने की कोशिश करती है। आपको पता है कि जब हमारी सरकार थी दो हज़ार चौदह के पहले, तो हमारा जो महिला विमेन रिजर्वेशन बिल तैंतीस परसेंट का वो आज भी पेंडिंग है। यदि 2014 में हमारी सरकार आई होती तो निश्चित रूप से विमेन रिजर्वेशन बिल पास हुआ होता। उसके लिए हमारी राष्ट्रीय नेता सोनिया जी और राहुल जी पूरी तरह कमिटेड हैं और पूरी कांग्रेस पार्टी कमिटेड है। लेकिन ऐसी एक भ्रष्टतम सरकार, भारतीय झगड़ा पार्टी की सरकार आई है जो अकर्मण्य है, झूठे हैं और जो बलात्कारियों का प्रोटेक्शन करते हैं, जो कुल चिन कुलदीप सेंगर की बात हो, चिन्मयानंद की बात हो, राम रहीम की बात हो, आशाराम बापू की बात हो, तो जितने रेपिस्ट हैं वो भाजपा के नेता हैं। ऐसा ऐसी कौन सी सिमिलरिटी है कि इनके अंदर हर रेपिस्ट भाजपा का नेता है? कांग्रेस वाला आपको धूड़े से भी नहीं मिलेगा। जब ये खुद मोदी जी और प्रधानमंत्री और बीजेपी के लोग उन रेपिस्ट के साथ मंच साझा करते दिखते हैं, तो जनता को लगता है कि हम भी करेंगे तो हम भी बच जाएंगे भाई। यदि जो इनकाउंटर हैदराबाद की पुलिस ने किया, हम सैल्यूट करते हैं हैदराबाद पुलिस को मित्रों, तो आज ये उत्तर प्रदेश में ऐसा क्यों नहीं हो सकता? उन्नाव में कुलदीप सेंगर की घटना हुई, उसके बाद कुलदीप सेंगर छुट्टा सांड की तरह घूमते रहे, तो दोबारा अभी कल परसों एक लड़की को जमानत पर छूटा, उसको मार डाला गया। तो देखिए, कानून का खौफ जब तक पैदा नहीं होगा तो ये विश्वास करिए कि रेप, आप देखिए ना, priyanka reddy की घटना बाद पूरे देश में उबाल है, पूरे देश के छोटे से छोटे कस्बे में लड़कियां नाराज हैं, सड़कों पे उतरी हुई हैं और ताकत के साथ विरोध कर रही हैं, उसके बावजूद हर दिन घटना हो रही है। इसका क्या मतलब निकलता? मतलब ये कि कानून के ऊपर भरोसा और कानून का खौफ दोनों समाप्त हो गया और उसको कायम करने की सरकारों की जिम्मेदारी है। ये एक बहुत बड़ी चुनौती है और उस चुनौती को कबूल करके उसका बकौल इंतज़ाम करना होगा, अन्यथा हम एक असुरक्षित देश के नागरिक हैं और ये हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या है। मैं महिला होने के बतौर, एक बेटी की माँ होने के बतौर, और हम लोग एक ऐसे सिस्टम में काम करते हैं जहाँ हमसे महिलाएं बहुत मात्रा में जुड़ी हुई हैं। तो जब वो खौफ में रहती हैं, शाम को सात बजता है तो कहती हैं दीदी मुझे जल्दी घर जाना है, मुझे डर लग रहा है। तो हम लोग कहते हैं कि तुम घर जाना, फिर हमको फ़ोन करना कि तुम पहुँच गई ना। तो एक ऐसा हमारे अंदर भय का वातावरण कायम हो गया कि हमारी लड़की बाहर गई तो सुरक्षित लौटेगी कि नहीं। priyanka reddy अपनी अपने घर फ़ोन करती है और उसके बाद उसकी जली हुई जली भुनी हुई लाश मिलती है। हम किस पार्श्विक समाज में जिंदा है कि जहां हम नरक के कीड़े, नाली के कीड़े हैं क्या? लड़कियां क्या नाली का कीड़ा है? जननी, जिसको जननी कहा गया, माता कहा गया, जो जो पूजा जाती रही है। आप देवी लक्ष्मी की बात करें, धन की देवी, शक्ति की देवी दुर्गा, सर, ज्ञान की देवी सरस्वती, और जिस माँ से तुम पैदा हुए हो उसकी इज्जत तुम नहीं कर रहे हो, तो हमने क्या अपने अपने समाज को और अपने सिस्टम को और अपने बच्चों को हमने क्या सिखाया?
और कानून व्यवस्था की बात करें तो आज लगभग दो करोड़ से भी ज़्यादा मामले पेंडिंग चल रहे हैं और फास्ट ट्रैक कोर्ट की बात की जाए तो काफ़ी फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाए गए हैं, लेकिन सिर्फ मिसालें देने के नाम पर चंद मामलों में 10 से 15 दिन में फैसला होता है। तो कानून व्यवस्था के इस लचीलेपन को लेकर के आपका क्या कहना है और कहाँ सुधार करने की ज़रूरत है?
कानून व्यवस्था के लचीलापन के कारण ही आज निर्भया कांड के अपराधी सत, सात साल बीत जाने के बाद भी गुलछर्रे उड़ा रहे हैं। जेल जेल में उनको ऐसा लग रहा है जैसे वो जेल वालों के दामाद हैं और वो मौज मजे छांट रहे हैं। तो आवश्यकता है ऐसे कानूनों को बहुत कड़ा करने की, और ताकि इनको सबक मिले, सीख मिले कि एक आदमी भी, आपने देखा होगा मैंने चार पांच देशों का, चीन का, उत्तर कोरिया का, संयुक्त अरब अमीरात का और तीन चार ऐसे और देश हैं जहाँ पर सात दिन के भीतर सजाएं होती हैं। तो ऐसा कुछ करने की ज़रूरत है कि जहाँ तुरंत के तुरंत सबूत मिलते हैं कि अभी यहाँ पे जैसे priyanka reddy घटना या उन्नाव जैसी घटनाएं, जहाँ ऐसे सबूत और पर्याप्त साक्ष्य जहाँ पे उपलब्ध है, वहाँ तो कोई देरी का कोई कारण नहीं बनता। मेरा तो यहाँ तक कहना है कि इनको खड़े होकर चौराहे में शूट किया जाना चाहिए। यदि इन्होंने आग लगाई है तो इनको इसी तरह आग लगा के भूनना चाहिए, ताकि इनके माता-पिता, इनका पूरा परिवार और पूरा देश ये देखे कि तुम्हारा लड़का यदि ये करेगा तो इसी तरह भूना जाएगा जैसे किसी की दुलारी बिटिया को तुमने भूना था। उस लड़की का क्या दोष था? प्रियंका ने क्या गलती की थी? उन्नाव वाली बेटी का क्या दोष था? वो लड़की पैदा हुई है उसका दोष था। वो भारत में पैदा हुई, भारतीय जनता पार्टी के सरकार के टाइम पैदा हुई, उसका ये दोष था कि यहाँ पे भाजपा का शासन है, ये उसका दोष है, उस लड़की का दोष है। क्या उसने पाप किया था? जरा बताई हमारी ये आ, केंद्र में बैठी सरकार जो बताती थी कि बहुत हुआ नारी परिवार, अब की बार भाजपा सरकार, अब की बार मोदी सरकार, तो क्या नारों में यही होगा? हम लड़कियों को सुरक्षा कब देंगे? हम असुरक्षित राष्ट्र की जो परिकल्पना इन लोग की, क्या यही परिकल्पना थी कि एक असुरक्षित राष्ट्र हम बनाएंगे क्या?
और इसके साथ ही साथ अभी हम रीवा की बात करते हैं, मध्य प्रदेश की बात करते हैं, तो ऐसा नहीं कि ये अभी पहली बार हुआ है। मध्य प्रदेश में पिछले पाँच छः वर्षों से महिला अपराधों को लेकर के ये पहले स्थान पर बना हुआ है और सरकार बनने को भी लगभग एक वर्ष हो रहे हैं। तो इन चीज़ों को लेकर के सरकार के द्वारा किए गए प्रयासों के बारे में थोड़ा सा जानना चाहेंगे।
मैं आपको बता देना चाहती हूँ, एक साल बीतने के पहले का 2018 के एंड की बात है जब हमारी सरकार आई। राष्ट्रीय अपराध सर्वेक्षण ब्यूरो के मानकों के मुताबिक विगत 15 वर्षों में भा, भाजपा की सरकार थी और लगातार मध्य प्रदेश रेप कैपिटल बना रहा। लगातार पूरे देश में मध्य प्रदेश की बदनामी होती रही। पाँच फीसद की कमी महिला अपराधों में कमी आई है मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने के बाद। कांग्रेस की सरकार आने के बाद, कमलनाथ जी की सरकार आने के बाद महिलाओं को मजबूत करने के लिए पूरी तेजी से, पूरी ताकत के साथ प्रयास हो रहे हैं। आपने देखा होगा कि लड़कियों का लाइसेंस, हम लोग कॉलेज से लड़कियों को बस में बैठाते हैं, आरटीओ परिवहन कार्यालय ले जाते हैं, उनका लाइसेंस बनाते हैं कि ताकि वो गाड़ी चलाए और उनके उनका कॉन्फिडेंस का लम लेबल बहुत स्ट्रांग हो जाए। जो लड़कियां गाड़ी चलाती हैं वो सेल्फ डिपेंड होती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस उनका लेबल आता है। तो हमारी एक लिबरल सरकार है, हम कन्या विवाह योजना में इक्यावन हज़ार रुपये देते हैं। हमारी इस बात की कोशिश है कि हम लड़कियों को इतना मजबूत करें, उनका कॉन्फिडेंस इतना मजबूत करें, उनका आत्मविश्वास इतना प्रबल करें कि किसी प्रकार का यदि अपराधी उनके पास आता है तो उसको मुंह तोड़ जवाब दें। तो कमलनाथ जी की सरकार आगे भी रहेगी और निश्चित रूप से यहाँ जो शिवराज सिंह और उनकी भजभज मंडली पाप का घड़ा भर के गई है, तो पंद्रह साल का कूड़ा हटाने में कुछ तो टाइम लगेगा। हम पाँच फीसद नीचे आए हैं और विश्वास करिए कि बहुत जल्दी से अपराध मुक्त मध्य प्रदेश बनेगा, ये मैं दावा करती हूँ। और अपने मुख्य यशस्वी मुख्यमंत्री के ऊपर हमारा पूरा भरोसा है और मध्य प्रदेश की जो साढ़े तीन करोड़ महिलाएं हैं पूरा अपना भरोसा अपने बड़े भाई के ऊपर करती हैं कि उनके नेतृत्व में मध्य प्रदेश अपराध मुक्त प्रदेश बनेगा।
अभी पिछले दिनों की ही बात है, रामपुर नैकिन सीधी के चुरहट विधानसभा में भी ऐसी घटना हुई है, उस घटना के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
ये घटना बड़ी दुखद है, निंदनीय है और बेहद दुख की बात है कि हमारे समाज में ऐसे भ्रष्ट लोग बैठे हुए हैं जो एक शिक्षिका तक को छोड़ना नहीं चाहते। नारी इनके लिए मात्र तन है, उपभोग की वस्तु है। मैं इस निंदनीय घटना की जितनी भी भर्त्सना करूं उतना कम है। मुझे व्यक्तिगत रूप से इस घटना को सुनकर बहुत दुख हुआ, हम लोग आहत हुए, लेकिन मध्य प्रदेश की जो पुलिसिंग है वो बहुत अच्छी है। आपने देखा कि घटना के तीन घंटे के भीतर ही सारे के सारे अपराधी पकड़े गए हैं और उनका कोर्ट ट्रायल शुरू हो चुका है। अब बहुत जल्दी उनको सज़ा होगी और हमारी कोशिश होगी कि उस जो हमारी देवी जी हैं उनको न्याय मिले और इस बात के लिए हम लोग नारा सरकार को भी सूचना दी गई है और बहुत तेज़ी से काम हुआ। आपने देखा कि आईजीएसपी तुरंत घटना स्थल पर पहुंचे और उन्होंने अपराधियों को पकड़ा है। तो ऐसी घटनाएं न हो, इस बात का पुलिस को पूरी ताकत के साथ प्रयास करना चाहिए और पुलिस व्यवस्था और स्ट्रांग हो, ऐसा मेरा मानना है।
जी। और एक महिला होने के नाते पूरे देश की महिलाओं को उनकी सुरक्षा और शिक्षा को लेकर के आप क्या कहना चाहती हैं, क्या संदेश देना चाहती हैं?
पूरे देश की महिलाओं का मैं आह्वान करती हूँ कि सबसे पहले आप शिक्षित बनिए, शिक्षित बनिए, आर्थिक रूप से समृद्ध बनिए, अपना आत्मविश्वास बढ़ाइए। इसके अलावा कोई चारा नहीं है। हमारे देश की जो न्याय प्रणाली है सड़ी हुई है, पंगु है और इसको काट के फेंक देने की आवश्यकता है। तो अब नारी अपना हिसाब किताब खुद करेगी। यदि कानून व्यवस्था और सरकारें फेल हैं तो ये जान लीजिए कि रेपिस्ट को चौराहे में खड़ा होकर के अब पत्थरों से मार मार के महिलाएं मारेंगी। इसकी पूरी तैयारी हमारे देश की जो हमारी सत्तर करोड़ महिलाएं उन्होंने तैयारी कर ली है। तेरह तारीख को आने वाले हम दिल्ली में इसका शंखनाद करने जा रहे हैं और अपनी नारी शक्ति को जागृत करते हैं। आप दुर्गा की बेटी हो, चंडी की बेटी हो और हम सीता की बहनें हैं, हम इनको छोड़ेंगे नहीं। और अब मैं एक और बात महिलाओं से कह रही हूँ कि यदि बलात्कार जैसी घटनाएं पुरुष सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि उनको लगता है कि ये मेरा आत्मसम्मान है कि मैंने किसी महिला का रेप किया तो उसका मनोबल तोड़ दिया, ये किसी कीमत पे अब घर से नहीं निकलेगी। ऐसी बालिकाओं से पहले तो ऐसा होना नहीं चाहिए। यदि ऐसी घटना किसी बालिका के साथ होती है तो मेरा उस परिवार से, उस बिटिया से ये सविनय अनुरोध है कि वो निकले, मुख्यधारा से जुड़े। यदि पुरुष के साथ यही होता है तो यदि वो अपवित्र नहीं होता तो आप कैसे अपवित्र हो सकती हैं? आपने कुछ भी गलत नहीं किया, गलत उसने किया है तो उसका दंड उसको मिलेगा। आप वापस अपनी मुख्यधारा से जुड़िए, आप पढ़िए, आप नौकरी करिए और ताकत के साथ डंके में चोट में कहिए कि मेरे साथ ज़बरदस्ती हुई, लेकिन मैं फिर मैं इसी देश की बेटी हूँ और वापस मैं काम करूँगी। और यदि उसका मनोबल स्ट्रांग होगा तो आप विश्वास करिए कि ऐसे पुरुष जो बलात्कारी मनोवृत्ति हैं उनका मनोबल गिरेगा और दोबारा वो ऐसे करने की घटना करने की कभी सपने में भी नहीं सोचेंगे।
महिलाओं के मुद्दे को लेकर के, कानून व्यवस्था को लेकर के आपने THE Khabardar News से बातचीत की, अपना अमूल्य समय दिया, इसके लिए THE Khabardar News आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता
आपको बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
है। जी, तो ये थी हमारे साथ मध्य प्रदेश महिला कांग्रेस कमेटी की कार्यकारी अध्यक्ष कविता पाण्डेय जी। देखते रहिए THE Khabardar News. नमस्कार, धन्यवाद।
The Khabardar Hindi news channel के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।